नमस्कार, मैं हूं आशीष चित्रांशी और आप देख रहे हैं the News Launcher. एक बड़े वकील हैं, बड़े वकील साहब ने मोदी जी को बचाने के लिए ढाल बनने की कोशिश की और जब ढाल बनने की कोशिश की तो बिन बुलाए मेहमान की तरह से ढाल बन रहे थे, नंबर बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे। electoral bond पर सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश हुआ, cji dy chandrachud का जो आदेश हुआ, उस आदेश को रुकवाने के लिए वो पूरी जान झोंक रहे थे। यहां तक कि महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के पास पहुंच गए, यानी चिट्ठी पहुंच गई उनकी, वहां चिट्ठी रिसीव करवा दिए। उनसे मांग की कि सुप्रीम कोर्ट की जो संवैधानिक पीठ है उसके फैसले पर रोक लगा दी जाए। अब आप सोचिए, एक वकील, और सामान्य वकील नहीं, मैंने इसलिए कहा बड़े वकील, वो इस हद तक सुप्रीम कोर्ट के ही फैसले को रुकवाने के लिए अपनी जान झोंक दें तो इसे क्या कहा जाएगा। ये पूरी कहानी बताएंगे, लेकिन वकील साहब जो अभी की स्टोरी है, जो ताजा खबर है, वकील साहब को Chandrachud साहब ने जम कर फटकारा है, लताड़ लगा दी है। नाम है वकील साहब का अदीश सी अग्रवाल। नाम से हो सकता है थोड़ा बहुत वाकिफ हो, बाकी परिचय मैं बताता हूं और हुआ क्या कोर्ट में यह भी बताऊंगा, लेकिन इनका पहले परिचय जानिए और ये नंबर क्यों बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे वो भी समझिए। और फिर Chandrachud साहब ने भरी अदालत में अदीश सी अग्रवाल को पूरी तरह, मतलब आप कहिए ना, जो जो उन्होंने किए थे कर्म पिछले कई दिनों में, सब एक बार में हिसाब कर दिया। Adish C Agarwal supreme court bar association के अध्यक्ष हैं। ये कोई सामान्य ओहदा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, जो लोग भी जिले में, कस्बे में रहते हैं उनको पता होगा कि जिले के बार एसोसिएशन का जो अध्यक्ष होता है वो भी अपने आप में ताकतवर होता है। अग्रवाल साहब तो सुप्रीम कोर्ट की बार एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं, तो इनकी ताकत का अंदाजा ही आप समझ लीजिए। जब Chandrachud साहब ने, संवैधानिक पीठ ने electoral bond का सारा डाटा पब्लिक करने का, सार्वजनिक करने का आदेश दिया, इन्हें क्या कष्ट हुआ ये कोई समझ नहीं पाया। कहीं पर प्रेस के सामने, मीडिया के सामने साहब आए नहीं बताने के लिए कि इससे देश पर कौन सा संकट गहरा जाएगा, क्या ऐसे राज हैं जिनके खुलने से भारत देश का लोकतंत्र संविधान खतरे में पड़ जाएगा, ऐसी क्या वजह है। तमाम वकील हैं, प्रशांत भूषण हैं, नरेंद्र मिश्रा हैं, प्राचा हैं, जो भी लोग इस केस से जुड़े हुए हैं, वो सार्वजनिक मंच पर आकर के तर्क रखते हैं, लेकिन अदीश सी अग्रवाल ने कोई तर्क नहीं रखा। राष्ट्रपति के यहां पहुंच गए एक चिट्ठी लिख करके कि रोक लगा दिया जाए फैसले पर। उस चिट्ठी के बाद, उस चिट्ठी पर चर्चा आपने News Launcher पर सुनी होगी, उस चिट्ठी के बाद फिर अदीश सी अग्रवाल बेचैन रहे। इन्होंने दोबारा एक चिट्ठी सुप्रीम कोर्ट के ही संवैधानिक पीठ को लिखी और उन्होंने कहा कि एक बार फिर से electoral bond पर sbi को डाटा सार्वजनिक करने का जो आदेश दिया गया है, इस पर एक बार फिर से विचार किया जाए, पुनर्विचार के लिए पीठ स्वतः संज्ञान ले ले इस मामले का। अब इस चिट्ठी के बाद आज सामने पड़ गए cji dy chandrachud के सामने अदीश सी अग्रवाल, और हालत ये हो गई कि जो सॉलिसिटर जनरल हैं तुषार मेहता साहब, उन्होंने भी किनारा कर लिया, इनसे अपना अलग कर लिया खुद को। कहा नहीं, इस, इनके बयान से, इनकी चिट्ठी से, इनकी इच्छा से, इनकी मंशा से मेरा कोई लेना देना नहीं है, मैं इससे अलग हूं। जब भरी अदालत में फटकार पड़ी तो दरअसल फटकार क्या पड़ी उससे पहले जानिए कि इनकी इतनी इच्छा क्यों थी, क्यों रुकवाना चाहते थे, ये क्यों भाजपा में सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का अध्यक्ष बीजेपी में अपना नंबर क्यों बढ़वाना चाहता था, Modi के नजर में, शाह की नजर में क्यों आना चाहता था। दरअसल अगर अदीश अग्रवाल के पिछले कुछ समय पर निगाह रखेंगे आप तो किसान आंदोलन जो शुरू हुआ पंजाब में, उसके खिलाफ भी ये खड़े हुए थे। और सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता हमारे साथ नरेंद्र मिश्रा जुड़े थे, उनसे बात किया हमने, कई और लोगों से बात किया। तो अदीश अग्रवाल साहब ये हरियाणा की रोहतक सीट से लोकसभा चुनाव लड़ने की इच्छा रखते हैं, यानी इन्हें भी लोकसभा जाना है। अब हो क्यों ना, जब इन्होंने अपनी आंख से माननीय सुप्रीम कोर्ट के जज साहब लोगों को, cji को राज्यसभा में बैठे देखा, तो ये भी इनको लगा कि मैं भी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का अध्यक्ष हूं, तो अगर रंजन गोगोई साहब राज्यसभा में बैठ सकते हैं तो मैं भी लोकसभा में बैठूं। तो ये रोहतक से टिकट लेने के लिए, भाजपा से टिकट लेने के लिए व्याकुल हैं, जो खबरें सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ताओं ने बन-, बताई है, ऑन रिकॉर्ड News Launcher पर बताई है।
तो रोहतक की टिकट, और टिकट कैसे मिलेगा? बीजेपी में टिकट के लिए निगाह में आना जरूरी है साहब के। निगाह में आने के लिए क्या-क्या किया जाता है ये आपने देखा है, कैसे कैसे बयान दिए जाते हैं। कोई पाकिस्तान भेजने लगता है, कोई देशद्रोही बताता है। तो साहब अधीश अग्रवाल साहब वो बड़े साहब को बचाने के लिए कि एसबीआई का डाटा न सामने आए, सबसे बड़े मिशन पर लग गए। इतना ही नहीं, अधीश अग्रवाल के बारे में जो खबर मिली कि अगर लोकसभा का टिकट ना मिले तो राज्यसभा के लिए इनको सिक्योरिटी दे दी जाए कि चलो राज्यसभा जा सकते हो आप, ये भी रास्ता। लेकिन इन रास्तों के बीच उन्हें पता नहीं था कि वो मोदी को बचाने के चक्कर में सीजेआई के लपेटे में आ जाएंगे, Chandrachud साहब के लपेटे में आ जाएंगे, और आ गए आज। Chandrachud साहब ने इनको देखा और कहा कि आप सिर्फ एक वरिष्ठ वकील नहीं हैं, आप सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष भी हैं। ये लाइमलाइट में आने वाला मतलब पब्लिसिटी का स्टंट नहीं है, ये जो कुछ चल रहा है ये पब्लिसिटी स्टंट नहीं है। मेरा मुंह मत खुलवाइए, मुझे मुंह खोलने के लिए मजबूर मत कर-, करिए, वरना सब सामने आ जाएगा। सब सामने आ जाएगा तो सच भी सामने आ जाएगा। और देखिए, इससे दो तीन बातें साफ हो गई कि ऐसा नहीं है, हम लोग कई बार होता है, ठीक है, किस पर कितना दबाव है, कौन कितना दबाव झेलने में सक्षम है, ये जरूर महत्वपूर्ण है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के माननीय न्यायाधीश ऐसा नहीं है कि क्या कहां चल रहा है उससे अनभिज्ञ होते हैं। ये कहने का मतलब cji ने जब ये कहा कि मुंह खोलने के लिए मजबूर मत करिए वरना सब सामने आ जाएगा, इसका मतलब अग्रवाल साहब की मंशा, अग्रवाल साहब की महत्वाकांक्षा और अग्रवाल साहब की डायरी, अतीत वर्तमान सब cji को पता है। इसीलिए तो मुंह खोलने की बात आई कि मुंह खोलने को मजबूर मत करो आप। खैर, चिट्ठियां बड़ी मुश्किल से लिखा होगा। ये देखिए, लिखने पढ़ने का दौर ट्रांसफर हो गया है। इस दौर में मुंशी प्रेमचंद नहीं है, इस दौर में हजारी प्रसाद द्विवेदी नहीं है, इस दौर में दुष्यंत नहीं है, इस दौर में बाबा नागार्जुन नहीं है, इस दौर में रामधारी सिंह दिनकर नहीं है। तो इस दौर में लिखने पढ़ने की जिम्मेदारी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष ने उठाई। इस दौर में लिखने पढ़ने की जिम्मेदारी इस देश के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने अपने कंधे पर उठाई है। ये मामूली बात नहीं है। सोचिए, हमारे देश के मुख्य चुनाव आयुक्त पूरी रात जग करके वो वफा बेवफा, अधूरी ख्वाहिशें, अधूरी हसरतें, फिराक गोरखपुरी, शकील बदायूनी सबको फेल किए पड़े हैं, शेरो शायरी लिख देते हैं और वो शेरो शायरी बतौर मुख्य चुनाव आयुक्त लिखते हैं देश के, लेकिन जब पढ़ते हैं तो उसका भाव, उसकी भंगिमा, सब कुछ जो उसमें से निकलता है वो लगता है कि विपक्ष पर हमला करने के लिए कोई भाजपा का प्रवक्ता बैठा है या कोई गोदी मीडिया का एंकर बैठा है। उनके नाम तो लेना ही व्यर्थ है, अंदाज तो वही नजर आ रहा था। तो खैर उनको कौन फटकार लगाएगा, वो तो खुद ही एक संवैधानिक निकाय के, संवैधानिक संस्था के मुखिया हैं। उनको इस भारत के संविधान ने, जिस संविधान की शायद शपथ भूल चुके होंगे, जो बाबा साहब का संविधान था, उस संविधान ने इतने अधिकार दिए हैं जिन अधिकारों में किसी मोदी, किसी राहुल, किसी केजरीवाल, किसी के दबाव में झुकने की जरूरत नहीं है, किसी के सामने नतमस्तक होने की जरूरत नहीं है, घुटने टेकने की जरूरत नहीं है। लेकिन दौर ये अजीब है। तो इस दौर में जब ये लिखने की, लिखाने की, नंबर बढ़ाने की होड़ लगी हुई है, उस दौर में कम से कम भरी अदालत में अदीश सी अग्रवाल जस्टिस Chandrachud के सामने आ गए और उनको खैर जरूरी भी इसे हम मानते हैं, कोई कितना भी बड़ा हो जाए इस देश के संविधान से बड़ा नहीं हो सकता। जो चिट्ठी उन्होंने राष्ट्रपति मुर्मू को लिखी थी उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट बार ने ही चिट्ठी लिखी थी, उस चिट्ठी की भी चर्चा हुई थी, वो चिट्ठी लिखी थी और अदीश अग्रवाल की चिट्ठी से सबने खुद को अलग कर लिया था, सबने असंबद्ध कर लिया था और उसकी आलोचना की थी। इसी परंपरा की इस देश में जरूरत है। जब सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन चिट्ठी लिखकर सार्वजनिक रूप से निंदा कर दे और उनके जो है कारनामों से, उनके कामों से खुद को असंबद्ध कर ले, हुआ ये। और अब खैर कहानी ये अग्रवाल साहब की रही, लेकिन इस कहानी से अलग तमाम चिट्ठियों को डस्टबिन में डालकर Chandrachud साहब ने फाइनली ये फैसला कर लिया है कि हिसाब किताब होकर रहेगा, अब हिसाब तो खुलेगा। इस बार ये भी उन्होंने कहा है कि सारा मतलब पूरी जानकारी, मतलब पूरी जानकारी, अधूरी जानकारी नहीं। और 21 तारीख का डेट, 21 तारीख के डेट में एक फर्क है।
उस फर्क को भी चलते चलते इस वीडियो में बताता हूं। इस बार कहा है कि सारी जानकारी आप 21 तारीख तक दीजिए और उसके बाद एक हलफनामा दायर कीजिए। हलफनामा क्या होगा? हलफनामा यही लिख कर के हलफनामा दायर कीजिए कि आपने अब कोई जानकारी नहीं छुपाई है, अब सारी जानकारी दे दी है। इस हलफनामे का मतलब समझिएगा। एसबीआई चेयरमैन कोई आदेश है, यह हलफनामा अब जानकारी छुपाने पर जेल पहुंचा देगा। झूठा हलफनामा अब तक तो मान लिया रहम करने के लिए, वक्त देने के लिए कुछ गुंजाइश थी, लेकिन एसबीआई के चेयरमैन अगर अब कोई भी जानकारी छिपाते हैं, आंशिक रूप से छिपाते हैं, मैनिपुलेट करते हैं, तो ये सुप्रीम कोर्ट में झूठा हलफनामा दाखिल करने का मामला होगा और झूठा हलफनामा अवमानना का भी मामला बनेगा, इसमें जेल तय है। तो अभी तो फटकार मिली है, अब जेल भी जाएंगे, फटकार तो मिली है अधीश अग्रवाल को, लेकिन सुप्रीम को एसबीआई के चेयरमैन अगर 21 तारीख के बाद भी उनकी निष्ठा, एसबीआई चेयरमैन की निष्ठा किसी सरकार के लिए क्यों होनी चाहिए भाई? सवाल ये बहुत बड़ा है। कब तक पद पे रहेंगे, क्या होगा नहीं पता, लेकिन इस देश ने पहली बार ऐसा देखा है कि एसबीआई इस देश का जो सबसे बड़ा बैंक है, उस बैंक का चेयरमैन ऐसे लग रहा है कि वो सरकार का पिट्ठू है, सरकार के लिए काम कर रहा है। इस देश के लाखों करोड़ों लोगों का निवेश है उस बैंक में। उस विषय पर हम अलग बात करेंगे, उस निवेश पर भी खतरा हो सकता है अगर एसबीआई चेयरमैन की ये हरकतें जारी रही तो, क्योंकि एक खुलासे से जिस दिन एसबीआई किसी ट्रैप में आया, आप समझिए, एसबीआई अगर ट्रैप में आता है किसी तरीके से, तो एक बार कोई आरोप या गंभीर मामला आ जाने पर कैसे शेयर धड़ाम होते हैं। एसबीआई और शेयरों के धड़ाम होने से मिनटों में हजारों करोड़ रुपए जाते हैं, घंटों में लाखों करोड़ रुपए डूब जाते हैं। अभी आपने देखा था एक दिन में 13 लाख करोड़ रुपए डूबे थे। ये पैसा किसका है? एसबीआई का नहीं होगा, ये पैसा इस देश के लाखों करोड़ों आम आदमी का पैसा होगा। तो इस बार हलफनामा देना है, हलफनामे में लिख कर देना है कि हमने पूरी पूरी जानकारी electoral bond पर चुनाव आयोग को दे दी है, ये जानकारी पूरी है, ये जानकारी सत्य है। फिर असत्य और अधूरी जानकारी पर जेल जाना ही पड़ेगा। फिलहाल आज ये तय हो गया है कि Chandrachud साहब इस बही खाता को फाइनल किए बगैर रुकने वाले नहीं हैं। आप देखते रहिए News Launcher. हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।